नमस्कार दोस्तों, जै श्री कृष्ण राधे राधे, प्रिय दर्शकों जो औरतें कपरे खोल कर नहाती हैं, उसके जीवन में इसका क्या असर पड़ता है। मित्रों, इस वीडियो में एक कहानी के जरीए आपको बताया जाएगा, साथ ही ये वीडियो आपको बहुत अच्छी जानकारी और सीख दे करके जाएगी। तो चलिए मित्रों, आपका किमती समय बरबाद ना करते हुए, अब सीधे कहानी पर ही पहुँचते हैं। मित्रों, एक समय विष्णु भगवान लक्ष्मी माता के साथ हरिद्वार में घूम रहे थे। लक्ष्मी माता ने देखा कि समस्त मनुष्य गंगा में नहा नहा कर हर हर गंगे कहते चले जा रहे हैं। प्रिय दर्शकों, अगर आप यह कहानी सुन रहे हैं, तो पूरा सु लक्ष्मी लिखे, उनके घर में धन की कभी कोई कमी न रहे, उनका घर हमेशा धन से भरा रहे। दोस्तों, जब माता ने देखा कि समस्त मनुष्य गंगा में नहा नहा कर हर हर गंगे कहते चले जा रहे हैं, परन्तु सभी दुखी और परेशान हैं। तब लक्ष्मी माता लक्ष्मी जी ने बहुत आश्चर्य से भगवान विश्नु से पूछा, गंगा में इतनी बार स्नान करने पर भी इनके पाप और दुखों का नाश क्यों नहीं हुआ, क्या गंगा में अब सत्यता नहीं रही। भगवान विश्नु ने कहा, गंगा में तो वही सामर्थ्य ह परन्तु इन लोगों ने पापनाशनी गंगा में सनान ही नहीं किया है फिर इने लाब कैसे हो? लक्षमी जी ने आश्चर्य से कहा कि सनान कैसे नहीं किया सभी तो नहा कर जा रहे हैं अभी तक इनके शरीर भी नहीं सूखे हैं भगवान विश्णु ने कहा ये लोग तो केवल जल में डुपकी लगा कर आ रहे हैं तुम्हें कल इसका रहस्य समझाऊंगा दूसरे दिन बहुत जोर की बरसात होने लगी गलिया कीचर से भर गई एक चौरे रास्ते में एक गहरा गढढ़ा था चारों और कीचर भर रहा था और भगवान विश्णु ने लीला से व्रिध रूप धारन कर लिया और विवश की तरह गढढ़ा में जाकर ऐसे पर गए जैसे कोई मनुष्य चलता चलता गढढ़े में गिर परा हो और निकलने की चेश्टा करने पर भी ना निकल पा रहा हो लक्ष्मी जी को उन्होंने यह समझा कर गढ़े के पास बैठा दिया कि देखो तुम लोगों को सुना सुना कर यूँ पुकारती रहो कि मेरे व्रिध पती अकस्मात गढ़े में गिर परे हैं कोई पुण्य आत्मा इन्हें निकाल कर इनके प्राण बचाए और हम असहाय की सहायता करें और भगवान विश्नु ने यह भी समझा दिया कि जब कोई गढ़े में से मुझे निकालने को तैयार हो तब इतना और कह देना कि मेरे पती सरवता निश्पाप है इन्हें वहीं छुए जो खुद भी निश्पाप हो यदि आप निश्पाप हैं तो इनके हाथ लगाईए नहीं तो हाथ लगाते ही आप भस्म हो जाएंगे लक्षमी जी तथास्तु कहकर गड़े के किनारे बैठ गई और आने जाने वालों को सुना सुना कर भगवान विश्णु जी की सिखाई हुई बात कहने लगी गंगा में नहाकर लोगों के दल के दल आ रहे हैं और सुन्दर युवती को यू बैठी देखकर कईयों के मन में पाप और कईयों को कुछ धर्म का भाय हुआ कई कानून से ढरे और कुछ लोगों ने तो लक्षमी जी को यह भी सुना दिया कि मरने दे बुढ़े को क्यों उसके लिए रोती है और कुछ दयालू चरित्रवान पुरुष थे उन्होंने उस युवती के पती को निकालना चाहा परन्तु लक्षमी जी के वचन सुनकर वे भी रुख गए उन्होंने सोचा कि हम गंगा में नहा कर आए हैं तो क्या हुआ पापी तो है ही कहीं सहायता करते समय हम भस्म ना हो जाए इस स्त्री के कथन के अनुसार हम खुद भस्म ना हो जाए किसी का साहस नहीं हुआ सैकरो आये सैकरो ने पूछा और चले गए संध्या हो चली तब भगवान विश्णू ने माता लक्षमी से कहा देखा आया कोई सच्चे हृदय से गंगा में नहाने वाला तब थोरी देर बाद एक जवान हाथ में लोटा लिए हर हर गंगे करता हुआ निकला लक्षमी जी ने उसे भी वही बात कही युवक्का हृदय करोना से भराया उसने भगवान विश्णू को निकालने की तैयारी की लक्षमी जी ने रोक कर कहा कि भाई यदि तुम सरवथा निश्पाप नहीं होंगे तो मेरे पती को छूते ही जल जाओगे उसने उसी समय बिना किसी संकोच के द्रढ निश्चय के साथ लक्षमी जी से कहा कि माता मेरे निश्पाप होने में तुझे संदेह क्यों होता है देखती नहीं मैं अभी गंगा नहा कर आया हूँ भला गंगा में गोता लगाने के बाद भी कभी पाप रहते हैं मैं अभी तुम्हारे पती को निकालता हूँ युवक ने लपक कर बूरे को उपर उठा लिया भगवान विश्णु और लक्षमी ने उसे अधिकारी समझ कर अपना असली स्वरू प्रकट कर उसे दर्शन दे कर कृतार्थ किया भगवान विश्णु जी ने माता लक्षमी से कहा कि इतने सारे लोगों में से इस एक नहीं गंगा स्नान किया है इसी द्रिष्टांत के अनुसार जो लोग बिना श्रद्धा और विश्वास के केवल दंभ के लिए गंगा स्नान करते हैं उन्हें वास्तविक फल नहीं मिलता परंतु इसका यह मतलब नहीं कि गंगा स्नान व्यर्थ जाता है गंगा स्नान का बहुत पुन्य भी है इसके बाद भगवान विश्णु जी ने माता लक्षमी जी से कहा अब मैं आपको वो बारह बातें बताता हूँ जो भी मनुष्य इन बारह बातों को नहाते समय ध्यान में रखता है वह कभी भी दुखी नहीं रहता है उसके घर में मा लक्षमी का वास होता है उसके घर में अपार धन आता है घर में कभी भी लराई जगरा नहीं होते है उसका पूरा परिवार हंसी खुशी जीवन व्यतीत करता है तब माता लक्ष्मी ने कहा हे भगवन आप हमें ये बारह बातें बताईए इसके बाद भगवान विश्नु उन बातों को बताना शुरू कर देते हैं और माता लक्ष्मी बहुत ध्यान से सुनने लगती है दोस्तों, ये बारह बातें आप लोग भी बिलकुल ध्यान से सुनना इसके बाद भगवान विश्नु कहते हैं प्रिय, ये बारह बातें बताने के बाद मैं आपको एक बात और बताऊँगा जो औरतें कपरे खोल कर स्नान करती हैं उनके लिए ये बात बहुत ही महत्वपूर्ण है तो हे लक्ष्मी, आप इस बात को बहुत ही ध्यान से सुनना तब ही विश्नु जी अपनी वानी को शुरू कर और बताने लगते हैं दोस्तों, विश्नु जी कहते हैं स्नान करने से शरीर निरोगी रहता है और मन प्रसन रहता है नहाने से चहरे की करांती और शारीरिक आकर्शन में भी ब्रहोतरी होती है अगर इस नित्यकर्म के दोरान कुछ बातों का ध्यान रखा जाए तो अध्यात्मिक से भी ज्यादा लाभ पाया जा सकता है नहाने के करम में इन बातों का खयाल जरूर रखा जाना चाहिए सनान करने के बाद शुद्ध होकर पूजा पाथ आधी सारे काम करने के योग्य बनते हैं इसलिए सुबह को ही सनान कर लेना चाहिए नमबर दो शास्त्रों में कहा गया है कि सनान करने से इन दस गुणों की प्राप्ति होती है रूप, तेज, बाल पवित्रता, आयू, आरोग्य, निरलोकता, तब और मेधा नमबर तीन, धन, पुष्टी, वा आरोग्य और स्वास्थ्य चाहने वालों को हर मौसम में और हर दिन सनान करना चाहिए नमबर चार, शास्त्रों में कहा गया है कि सुबह सनान करने से पाप का नाश होता है और पुण्य मिलता है ऐसा कहा गया है कि सुभा नहाने वालों के पास नकारात्मक शक्तियां नहीं भटकती। इसलिए सुभा सनान करना ही उचित है। 5. बिमारी के हालत में सिर के नीचे से ही सनान करना चाहिए। गीले कपरे से शरीर को पोंच लेना एक तरह का सनान ही कहा गया है। 6. सुबह की लालिमा च्छाने से पहले ही स्नान लेना श्रेष्ट माना गया है। 7. तेल लगा कर और देह को मल मल कर नदी में नहाना मना है। इसकी जगह नदी से बाहर निकल कर तट पर ही शरीर साफ करके तब नदी में डुबकी लगाना उचित है। 8. जिन घाटों पर कपरे धोय जाते हैं, वहां का जल अपवित्र माना गया है। इसलिए वहां से कुछ दूर हट कर ही नहाना चाहिए। 9. नदी में 11 या 21 डुबकियां लगाना अच्छा बताया गया है। 10. पवित्र नदियों में कपरे निचोडने की मनाही है। 11. नदी में किसी तरह की गंदगी नहीं बहानी चाहिए। करती हैं। हिंदू धर्म शास्त्रों में हर एक चीज के लिए कुछ नियम बनाए गए हैं। इन नियमों में से एक है स्नान को लेकर की गई बातें। ऐसा माना जाता है कि आम व्यक्ति को शास्त्रों के नियमों का पालन जरूर करना चाहिए। जिससे उनके घर की सुक्स धिबनी रहती है और खुशहाली आती है। साथ में अपार धन बरसता है। माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है। दरसल हमारे शास्त्रों में ऐसी कई बातें लिखी गई हैं जिनका हम पालन सदियों से करते चले आ रहे हैं। लेकिन उसके कारणों के बारे में हमें अभी भी नियमों में से एक है निर्वस्त्र सनान करना। आपने अक्सर घर के बरो को ऐसा कहते सुना होगा कि कभी भी सनान बिना कप्रों के यानि निर्वस्त्र नहीं करना चाहिए। अगर हम पौरानिक कथाओं की बात करें तो निर्वस्त्र सनान की मनाही का एक सबसे बरा कारण क पौरानिक कथाओं के अनुसार एक बार जब गोपिकाएं सरोवर में सनान कर रही थी और वो निर्वस्त्र थी उस समय बाल कृष्ण ने गोपियों के सभी वस्त्र छिपा दिये उस समय जब कृष्ण जी ने उनके वस्त्र छिपा लिये और गोपियों ने अपने वस्त्र वा अगर आप नहाते समय ये सोचते हैं कि बंद कमरे में कोई आपको नहीं देख रहा है तो ऐसा गलत है क्योंकि इश्वर आपको हर स्थान पर देखते हैं और यदि आप निर्वस्त रहोकर इसनान कर रहे हैं तो यह मुख्य रूप से जल के देवता वरुन का अपमान करने जै मानसिक्ता भी नकारात्मक हो सकती है इसलिए हमेशा आपको यही सलाह दी जाती है कि आप नहाते समय कोई एक कपरा जरूर धारन करें लेकिन बिना कपरों के स्नान ना करें तब ही आपके लिए बेहतर होगा निर्वस्तर स्नान से शरीर की सकारात्मक उर्जा शरीर से बाहर निकल सकती है और इसका प्रभाव आपके शरीर के साथ आपके मन-मस्तिश्क में भी होता है। गरुर पुरान के अनुसार जब आप स्नान करते हैं तब आपके पित्र यानि मृत पूरवज आपके आस-पास मौजूद होते हैं। यदि आप निर्वस्त्र स्नान करते हैं, तो आपको पित्र दोश लग सकता है। ऐसे स्नान करने से आपके पितरों को त्रिप्ती नहीं मिलती है। और ये घर में पित्र दोश का कारण बन सकता है। और ये वस्त्रों से गिरने वाले जल को ग्रहन करते हैं, जिनसे उनकी त्र निर्वस्त्र स्नान करने से पित्र अतिरिक्त नाराज होते हैं, जिनसे व्यक्ति का तेज, बल, धन और सुख नश्ट होता है। इसलिए कभी भी निर्वस्त्र होकर स्नान नहीं करना चाहिए। आपकी कुंडली में धन हानी के योग बन सकते हैं और आपकी आर्थिक स्थिती खराब हो सकती है। इन्ही कारणों से आपको निर्वस्त्र स्नान ना करने की सलाह दी जाती है और शास्त्रों में भी इस बात की मना ही है। तो प्रियमित्रों, कैसी लगी आपको ये जानकारी? अगर जानकारी अच्छी लगी है, पसंद आई है तो कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताना और हो सके तो अपने मित्रों को भी शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करना। और दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कॉमेंट में जरूर लिखे जय श्री राम, जय हनुमान, साथ ही देवों के देव, हर हर महादेव, सदैव आप पर अपनी कृपा बनाए रखे। प्रियमित्रों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद, जय श्री राम.